बात है, साल जून 2023 के महराशु थाने के भेंदर शेत्र में बनी हुई एक बहु मंजला इमारत, गीता अकाश दी, साथवी मंजल पर स्थित एक फ्लाट, जे सेवन जीरो फोर के आसपास रहने वाले पडोसी काफी परेशान थे, आस सहनी ये बदबू, अब उनके लिए मुस तुक्रे पड़े थे, कुछ तुक्रे बाल्टियों में खून के साथ थे, और कुछ रसोई में एक कूकर में उबाल कर रखे गए थे, पुलिस वालों ने ऐसा मन्जर अपने करियर में कभी नहीं देखा था, किसी की समझ में नहीं आ रहा था, कि आखिर यहां हुआ क्या है चारों तरफ अफरात तफरी का महर था, सबी अपने अपने प्रयास लगा रहे थे आखिर हेवानियत की सीमाओं से परे, ये मामला था क्या, दरंगी का ऐसा घिनोना खेल खेलने वाला कौन था, आखिर उसका मकसद क्या था तो आईए, अब देर किये बिना, आपको ले चलते हैं इस घटना की ऐसी सचाई की तरफ, जिसकी आपने कल्पना भी नहीं करी होगी आगे बढ़ने से पहले हमारे चानल को आप सब्सक्राइब कर लीजे, लाइक कर दीजे और साथे साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि कोई भी आने वाली इस तनहा की इंफरमेशन आपको सबसे पहले मिल सके ये कहानी है लिविंग रिलेशनशिप की जो आजकल की दौर में काफी आम बात है 18 वर्ष की हो जाने के बाद सुरसती वैद अनाथ हाले छोड़ कर अपने दूर के रिष्टदार के साथ रहने आ गई सुरसती वैद ने S.S.E. परिक्ष्रों में आसफल होने के बाद पढ़ाई छोड़ दी मनोच साय काफी पढ़ा लिखा आदमी था अनाथ होते हो भी उसने अध्योकिक प्रशिक्षन लिया हुआ था लेकिन ट्रेन टेक्नीशन होने के बाद भी उसे कोई अच्छी नौकरी नहीं मिल रही थी वे राश्र की दुकान पे ही काम करता था परिवार के नाम पर उसके पास कोई नहीं था उसके चाचा मधुकर साने और कुछ चचेरे भाई भेर्ण थाने में रहते थे परंतु उनका मनोच से कोई लेना देना नहीं था घटना के 15 साल पहले बोरी वाली के वाके नाका में राश्र की दुकान पर मनोच साने और सुरसती वैद की पहली मुलाकात होती है बात होई बातों में जब सुरसती को पता चलता है कि उसके तरह मनोच भी एहमद दगर से ही है दोनों जल्दी दोस बन जाते हैं बात में जब यह पता चलता है कि दोनों अनात है तो दोनों के दिल में दूसरे के लिए जगा बन जाती है इसी बीच मनोच ने आरती तंगी से परिशान होकर सुरसती को एक दुकान में सील्स गर की नौकरी दिलवा दी क्योंकि मनोज हर मुश्किल में सुरस्वती के साथ खड़ा था उसे मनोज का साथ अच्छा लगने लगा हर छुटी-छुटी समस्या के रिए से मनोज का सहरा लेना पड़ता और मनोज ही भेजी जग उसका साथ देता आखिरकार सुरसती वैद ने अपने और मनुज सानी के बीच में 20 साल का बड़ा अंतर होने के बावजूद मनुज के साथ जीवन बिताने का फैसला कर लिया और दोनों मीरा रोड रहने चले गए और गीता नगर में किराय के मकान में रहने लगे ये दोनों अपने पडोसियों से ज़ादा वास्ता नहीं रखते थे ना ही कहीं ज़ादा आते जाते थे लेकिन जिस तरहां से वो एक दूसरे के साथ बात चीत करते थे उससे पडोसियों को ये मानना था कि दोनों पती-पत्नी है खटना के दिन यानि साथ जून को जब पुलिस फ्लाट में पहुंच री और फ्लाट का दर्वाजा खटाया तो मनुष ने दर्वाजा खोला पुलिस को फ्लाट में एक बोर्ड में मिला जिसमें कुछ मैट्स के सवाल लिखे होई थे उसने बताया कि सुरुसती वैद उसके लिए बेटी कितना थे उसने सुरुसती को नहीं मारा सुरुसती वैद ने कीट नाशक दवाई खा कर अपनी जान दे ली उसने कहा कि 4 जून को जब मैं घर वापस आया तो वे जमीन पर पड़ी हुई थी उसके मूंसे जाक निकल रहा था मैंने देखा उसकी सास नहीं चल रही वे मर चुकी थी उसके बाद पुलिस की गिरुफ में आने के डर से मैंने शफ को ठिकाने लगाने की सोची इसलिए मैंने सुरुसती वैद के शरीर के टुक्रे टुक्रे कर दिये सुरसती की हत्या के बारे में जानने के बाद बॉम्बे में रहने वाली सुरसती वैद की तीनों भेनों ने पुलिस से समपर किया और अपना बयान देते हुए पुलिस को बताया कि मनोज और सुरसती पती-पत्नी थे और इतना अंतर होने के कारण सुरसती अक्सर मनोज का परिशे अपने मामा के रूप में करवाती थी भेनों की दिये इस बयान के बाद पुलिस ने मनोहर से फिर कडाई से पूश्टाश करे उसने शादी की बात मानते होई कहा कि सुरसती सुभाब से बहुत शकी थी और उसे लगता था कि मनोज उसके साथ वेवफाई कर रहा है सुरसती की सी शक के चलते दूरों की बीच अक्सर लड़ाई जगडा होता रहा घटना के दिन भी ऐसा ही जगडा हुआ लेकिन उस दिन मनोज काबू से बाहर हो गया और घर से बाहर चला गया इसके चलते सुरसती ने गुस्से में आकर खीट नाशक पीकर आत्म हत्या कर दी लेकिन ज़स समय ये घटना घटी वो घर में नहीं था जब वो लोट कर आया तो सुरसती को मरा हुआ देखकर बुरे तरीके से वो घबरा गया उसे लगने लगा कि सुरसती वैद की हत्या के आरोप में उसे पकड़ दिया जाएगा शरफ को चबाने की कोशिश में ताइल कटर से मशीन से सुरसती वैद के मिर्श शरीर के टुक्रे कर दिये हिरासत में लिये जाने के बाद कोट में मनुश के वकीलों ने कहा कि ये जजज साब इसकी मानसिक हालत खराब है इसलिए छोड़ दिया जाए ताकि वे अपना इलाज करवा सके माने निये जजज ने जब पुलिस को आदेश दिया कि मनोश का टेस्ट करवाया जाए जूट और अपराद कभी नहीं छपता और टेस्ट की रिपोर्ट में ये सचाई सामने आ गई जीजे हस्पताल में इस बात की पुष्टी की गई कि ववानसिक रूप से पूरे तरीके से स्वस्थ है और उसे कोई मानसिक विमारी नहीं इस बीच पुलिस को मनोश के फ्लाट से काफी अजीब चीजे भी मिली जैसे एक हथोड़ा, एक टाइल कटर, एक मास के साथ एक प्रेशर कूकर, मास के पके होई टुकडों के साथ दो प्लास्टिक की थैलिया मास के टुकडों के साथ एक प्लास्टिक टब, भुने होए मास के टुकडों के साथ पीतल का भगोना, मास के टुकडों के साथ दो स्टील के चमच, किचन स्लाब पर रखे हुए थे सुरसती के बाल और बद्बू से बचाफ के लिए इस्तमाल किये जाने वाली खुश्बूदा तेल की शीशिया दरसन आसपास पूश्टाश करने के बाद जब पुलिस एक दुकान कार्टिका एंटरप्राइजिस तक पहुँची दुकान के मालिक ने बताया मनोच चेंशो की मरमत करवाने यहां आया था और यह पूशने पर कि वे उससे क्या लेता है उसने कोई भी जवाब ठीक से नहीं दिया अब पुलिस के हाथ पे पुकता सबूत लग चुका था उन्होंने अपने तरीके से मनोच क्यों रिमांड पर लिया और आखेकार उसने सब कुछ सच उगल दिया जिसों सुनकर सभी के होश और गए उसने खुलासा किया कि दरसल शक की सुरसती नहीं बलकि मनोच खुद था उससे लगता था कि सुरसती के और आदमियों के साथ नजायज रिष्टे हैं और यही शक सुरसती को मारने का सबसे बड़ा कारण बना उमर में वे उससे काफी बड़ा था और इसी इंसेक्योरिटी के चक्कर में उसने गुस्से और जलन में आकर सुरसती को मौट के घात उतार दिया मनुज ने बड़े ही शात्रियाना धंग से हत्या की योजना बनाई थी जब पलिस्वारा उसकी गूगल सर्च हिस्ट्री जार्च की गई तो पता चला उसने हत्या से पहले यानी 28-29 मई को गूगल में घातक की नाश्र को की खोच की थी और साथी गूगल में ये भी सर्च किया था कि किस शफ को गराने के लिए कितना समय लगता है शफ को टुकडो में कैसे काटा जा सकता है और उन्हें कैसे ठिकाने लगा सकते हैं फिर गूगल से मिली जानकारी के अनुसार ही उसने पहले हक्तिया के लिए जरूरी समान इंतजाम किया उसने 1000 के टाइल कटिंग मशीन, 4000 के 200 वल्ट वाली इलेक्ट्रिक चेन, 100 खरी दी फिर कीट नाशक दवायों का इंतजाम किया यहां तक कि शर्फ की सडान को रोकने के लिए खुशबुदा नीलगरी तेल के पांच बोतले भी खरी दी घटना के दिन उसका काफी उससे जगड़ा हुआ था और जगने के बाद उसने खुद धी सुरसती को वही कीट नाशक चाच में मिला कर दे दी उसे तरपता छोड़कर मनुद उसकी मौत का इंतजार करने घर से भार चला गया कुछ देर बाद जो वह आपसाया तो सुरसती की मुझसे ज़ाग निकल रहा था और वो दम तोड़ चुके थी उसने सुरसती की सासे को चेक किया फिर दरिंगी की सारी हते पार करते हैं उसने सुरसती की बोड़ी को इलेक्टिक आरी से 20 टुकडों में काटा, चारों तरफ फैलते हुए खून देख, उसने सुरसती के शरीर को उन खून भरे टुकडों को बाल्टियों में डाल दिया, ताकि खून बाल्टियों में ही रहे, पर श्रायत उसकी दरिंगी इतने में शांत नहीं हुए, उसने कटे उसने कतल के लिए समान खरीदा था, उनके बयान दर्च करिये गए, और इन सब सबूतों के अधार पर पुलिस ने अपना पक्ष रखा, और मनोच को अदालत में दफ़ा 302 के तहट मुझरिम करार करते हुए जेल भेज दिया गया, रिपोर्ट्स के मताबिक अभी ये मुक सुरसती के साथ कोई संबन नहीं थे, पुलिस ने 1200 पेज की चार्ज शी और अरसर विटनस का ब्योरा कोट में जमा करवाया है, और उन्हें विश्वास है कि सुरसती को इनसाफ जरूर मिलेगा, घटना हमें सोचने पर मजबूर कर देती है, कि जिस इनसान के साथ हम प्यार कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, वीडियो पसंदार रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, धन्यवाद